हेलो गाइज वेलकम बैक टो नदर वीडियो तो यह लिए है हमने नहीं एक टाटा नैनो जिसको मैंने अज़ा प्रोजेक्ट कार परचेस करा है तो इसमें बहुत कुछ कराने वाले हैं पर इस वीडियो में मैं आपको इसके एक बेसिक डीटेल दे रहता हूं कि या नैनो में और यह आप देख सकते हो यहाँ पर XT की बैजिंग है और इसके उपर सिफे एक मॉडल आता था जो XTA जो आटोमेटिक में आता था और हाँ यार यह मैंने क्यों परचेस करी यह मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा और अभी मैं सिफ आपको एक ओवर्व करता है और इसके अलावा इस गाड़ी में आपको जो है पावर स्टेरिंग मिल जाता था और इसमें जो था टाटा ने सेंटर लॉकिंग प्लस फ्री स्पोक स्टेरिंग विल देना स्टार्ट कर दिया था जो कि आज कल टियागो टिगोर में भी आई थिंग यही वाला स्ट के साथ मैं आपको जो था इसमें आपको स्टीरियो भी अराम से करता है और इसमें जो अड़ांस चीज थी यह जैनेक्स मॉडल था तो इसमें आपको जो बूट था उसका एक्सेस आपको बाहर से मिल जाता था जिससे कि आपको अलग से अंदर से उसको उपन नहीं करना तो अगर आपको भी आरी option मिलता है कहीं पर तो आप खरीच सकते हो यार काफी आपको डीसेंट प्राइज में गाड़ी मिल जाती है और इसका जो प्राइस कोस्टिंग है वह आपको अराउंड अगर आप मार्केट में जाओ गयर अच्छी कंडिशन की नैनो डूंड रहे ह तो यार अराम से एक लाग से एक बीस तक में आपको मिल जाएगा 2015, 2016, 2017 का मॉडल वो डिपेंड करता है अगें तो इसमें जो थे आपको कंपनी फिटेड ही आपको हेलोजन बल्ब मिलते थे और साथ में ये टाटा की बैजिंग बीच में जो काफी अच्छी लगती थी और देखो ये फॉग लाइट और ये में लाइट तो ये टॉप मोडल था यार तो इसमें आपको फोर स्पीड ट्रांसमीशन मिल जाता है और रही बात अंदर के स्पेस की तो स्पेस भी गाडी में काफी अच्छा है यार मैं आपको इसका बूट स्पेस अल्रेडी दिखा तो काफी सई बूट स्पेस दे रखा है और ये नीचे इंजन है इसमें और कंडेंसर वगएर आगे होते हैं इसमें और ये मैंने ली है यार किसी अपने नोन में से जिन में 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 को इंजन जो है काफी अच्छा मिल गया इसका पूरी गाड़ी साफ सुतरी बिलकुल ठीक से जैसे अटका हुआ है तो अगर आप तब इसको लॉक करोगे तो इसका हॉन बजेगा कि आपकी गाड़ी ठीक से लॉक नी वही और अगर आप इसको डंक से प्रॉपर बंद कर दोगे तो कोई भी आपकी गाड़ी में हॉन नी बसता तो ये इसका एक फीचर बहुत अच्छा है ये कंपनी से ही आता है अगर आप कंपनी वाली सेंटर लॉकिंग लगा रहे हो तो यही थी यार एक छोटी सी वीडियो अभी इस गाड़ी में मैंने बहुत चीज़ें प्लान कर रही है कि यार अगर हम इसमें चाहें तो टायर साइस को आर 12 से आर 13 या 14 कर रहे आप प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में बोलना है आपको इस गाड़ी के साथ क्या क्या एक्सपेरिमेंट्स चीए और इसके साथ बहुत कुछ करने वाले यारम इसलिए मैंने लिए और बाकी देखते हैं क्या रहता है बाकी इंजन वगेरा बहुत अच्छा है इस गाड़ और इमें यह भी भरत टेख आप